हे फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ Suji burger की recipe. वैसे तो burger हम बन से बनाते हैं, पाव से बनाते हैं, लेकिन आज मैं इंस्टेंट burger की recipe आप लोग के साथ शेयर करूँगी, जो कि हमने बनाया है सूजी के साथ। चलिए झटपट देख लेते हैं कैसे बनाया है। recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हर न्यू वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे बैटर तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे हमने लिया है सूजी, एक कटोरी मीडियम साइज़ की सूजी लेना है, हो सके तो आप बारीक सूजी यूज़ करें। साथ में यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच इनो, इसके स्थान पर आप सोडा का भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में हमें यहाँ पे ले लेना है स्वाद के अनुसार से नमक। और अब इन सारी चीज़ों को थोड़े से पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप चाहें तो सोडा का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो दही का भी यूज़ कर सकते हैं। वैसे आप दही का यूज करेंगे तो आपको सोडा यूज करने की ज़रूरत नहीं है, या फिर आप इनो या सोडा में से कोई एक चीज़ यूज़ करें। फटाफट से इसे मिक्स कर लेते हैं। बहुत गाढ़ा बैटर नहीं तैयार करना है, ना ही बहुत पतला बैटर तैयार करना है। बैटर हमारा इस तरीके से तैयार है। थोड़ा सा मैं इसमें गार्निशिंग के लिए डाल रही हूँ तिल। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें, ना चाहें तो ना ऐड करें। बैटर हमारा अभी थोड़ा थिक है, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, बैटर तो हमारा अभी तैयार है, इसी तरीके का बैटर रखना है। अभी हम इसको ढककर रख देंगे, 10 मिनट बाद इसे हम फिर से चेक करेंगे। 10 मिनट के लिए हमें इसका ढककर रख देना है। हमने यहाँ पे लिया है एक थाली, इसकी जगह आप चौकोर ट्रे का भी यूज कर सकते हैं। अभी हमारे पास चौकोर ट्रे अवेलेबल नहीं है तो इसलिए मैंने थाली का यूज़ किया हुआ है। थोड़े से ऑयल के साथ अच्छे से ग्रीस कर लेंगे चारों तरफ, ताकि हमारा जो सूजी का बैटर इसमें डालें वो परफेक्ट निकल कर तैयार हो। 10 मिनट हो चुके हैं, चलिए फटाफट से चेक कर लेते हैं सूजी कैसी है। सूजी काफ़ी अच्छी फूल कर तैयार हुई है। थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, इतना बैटर बनाने में हमें आधा, इस तरीके से आधा मग पानी यूज़ हुआ है। वैसे देखिए तो एक बड़े कप पानी यूज हुआ है। बैटर हमें बिल्कुल इडली के बैटर के जैसे बनाना है, एकदम अच्छी कंसिस्टेंसी। अगर आप इडली की recipe देखना चाहते हैं तो लिंक ऊपर आई बटन में और नीचे कमेंट बॉक्स में पिन हुआ है, आप देख सकते हैं। अब सारा बैटर हम इस तरीके से अपनी ट्रे या जो भी थाली ग्रीस करके रखी है उसमें हम डाल देंगे।
झटपट ये बन जाएगी, आपको बाज़ार से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी अगर ये recipe आप पाव के साथ बनाना चाहते हैं तो पाव का भी आपको लिंक मिल जाएगा ऊपर आई बटन पर, या फिर आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर चेक कर लें, पाव बनाने की इंस्टेंट आसान recipe मिल जाएगी। ये देखिए हमने अच्छे से इसको तैयार कर लिया है, फैला लिया है। फटाफट से अब इनको हम पका लेते हैं। इसको पकाने के लिए हमें बिल्कुल सेम प्रोसीजर इडली वाला ही करना है। यहाँ पे हमने एक भगोने में पानी गर्म करने रख दिया है। अब हम इस पे लगाएंगे कोई भी स्टीमर या फिर इस तरीके की एक कोई छलनी, इस तरीके की थाली या फिर कोई आटा छालने की भी छलनी आप लगा सकते हैं। ये बिल्कुल इस तरीके से रखना है और इसके ऊपर हमें अपनी ट्रे या फिर अपना जो थाली में हमने बना कर रखा है बैटर, वो बैटर यहाँ पे रख देना है। अब गैस को हमें कर देना है हाई टू मीडियम फ्लेम पर और इसे अच्छे से कवर कर देना है। कवर करके इसको हमें रख देना है पंद्रह से बीस मिनट के लिए। पंद्रह से बीस मिनट बाद हम इसको चेक करेंगे। चलिए बीस मिनट हो चुके हैं, हम चेक कर लेते हैं। सूजी हमारी अच्छे से पककर हो गई है तैयार। इसको चेक करने का तरीका मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे एक नाइफ़ या कोई भी टूथपिक लें और इस तरीके से, जिस तरीके से केक को हम चेक करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से चेक कर लेंगे। चाकू बिल्कुल क्लीन है, यानी कि हमारी सूजी एकदम परफेक्ट तैयार है। सूजी को दस मिनट हमने ठंडा कर लिया है। अब इसके किनारों को हम लूज़ कर लेंगे और इसको हम चौकोर शेप में काट लेंगे। देखिए बिल्कुल इस तरीके से। अगर आपके पास चौकोर ट्रे है तो ये काम आपको नहीं करना पड़ेगा। बीच से हम यहाँ पे एक कट लगाएंगे और बिल्कुल हम इसको ब्रेड का शेप देंगे। जिस तरीके से हम ब्रेड में बनाते हैं सैंडविच या फिर burger, उस तरीके का हमें शेप यहाँ पे देना है। ये देखिए ब्रेड के टाइप का बनकर तैयार है हमारे ये सूजी का जो बढ़िया बैटर हमने रखा था, बिल्कुल बढ़िया ब्रेड के तरीके से बनकर तैयार है। आप चाहें तो आप इस तरीके से भी बना सकते हैं burger, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट और टेस्ट ज़्यादा बढ़ाने के लिए इसको थोड़ा सा सेक लूँगी। जिस तरीके से आप टोस्टर में सेकते हैं उस तरीके से मैं यहाँ पे तवे पर सेक रही हूँ। तवे को थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे ऑयल की हेल्प से। आप ऑयल बटर जो भी चाहते हैं आप उस तरी-, उससे आप इस तरीके से तवे को ग्रीस कर लें।
जैसे ही हमारा तवा ग्रीस हो जाएगा, अब हम इसमें अपने ब्रेड की स्लाइसेस रखकर सेक लेंगे। तवा हमारा काफ़ी अच्छा हीट है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हमें तवे को हीट करना है। सूजी हमारी अच्छी सी पकी हुई है तो पकाने का कोई भी झंझट नहीं है, बस हमें थोड़ा सा इसका कलर देना है। सूजी को हमने एक साइड सेक लिया है, दूसरे साइड भी हम पलट कर इसी तरीके से सेक लेंगे। बहुत ही आसानी से केयरफुली करना है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से हो गया। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगता है, बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है। अगर आप बाहर की चीज़ों इन दिनों में नहीं खाना चाहते हैं तो ये ऑप्शन आपके लिए बिल्कुल बेस्ट है। ये देखिए बनकर तैयार है हमारा ये सूजी का ब्रेड। चलिए फटाफट से इनमें हम कर लेते हैं डेकोरेशन, यानी कि जो भी ट्विस्ट डालना है वो डाल देते हैं। यहाँ पे हमने एक सूजी की ब्रेड स्लाइस ले ली हुई है। अब इसमें मैं ऐड लगाऊंगी थोड़ी सी ग्रीन चटनी, थोड़ी सी हरी चटनी आप इस तरीके से लगा लें और अच्छे से फैला लें। हरी चटनी लगाने से टेस्ट बहुत ज़्यादा चटपटा और थोड़ा तीखा हो जाता है, तो बहुत अच्छा लगता है खाने में। साथ में मैंने थोड़ा सा केचप भी लगा दिया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, पसंद आए तो लगाइए, नहीं पसंद आए तो ना लगाइएगा। साथ में यहाँ पे मैंने आलू की टिक्की बना कर रखी है, इसको भी लगा दूँगी। गाइस, आप अगर आलू की टिक्की बनाने की क्रिस्पी करारी टिक्की की recipe चाहते हैं तो प्लीज़ ऊपर आई बटन पर और नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए। साथ में थोड़े से टमाटर और प्याज के साथ गार्निश करेंगे और ऊपर से हम दूसरी ब्रेड स्लाइस लगा देंगे। और ये देखिए झटपट बनकर तैयार है हमारी सूजी की इंस्टेंट बनने वाली burger, या फिर आप सूजी सैंडविच कह सकते हैं। लाइक कीजिए, इसी तरीके की और भी वीडियो के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं नेक्स्ट।